Luliconazole एक तरीके का मेडिसिनल क्रीम है जिसका इस्तेमाल स्किन इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। बेसिकली इसको topical application के लिए यूज़ किया जाता है, मतलब स्किन के, मतलब कि जो प्रभावित एरिया है, अफेक्टेड स्किन है, वहीं पे ही इसका इस्तेमाल किया जाता है। कई तरीके के स्किन इन्फेक्शंस हैं जैसे कि jock itch है या फिर athlete's foot है या फिर रिंगवर्म के इन्फेक्शन होते हैं। तो ऐसी कंडीशन में luliconazole का इस्तेमाल, इस क्रीम का इस्तेमाल किया जाता है। ये जो क्रीम है बेसिकली ये जोल एंटी फंगल क्रीम होता है जो कि जो फंगस होता है उसके सेल मेम्ब्रेन को डिस्ट्रॉय करके उसकी ग्रोथ को रोकता है। अच्छा, इस दवाई का इस्तेमाल हमेशा डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही करना चाहिए और उसी हिसाब से करना चाहिए जिस तरीके से आपके डॉक्टर ने आपको एडवाइस किया है। आपको आपका जो प्रॉपर चेकअप करने के बाद, आपकी हिस्ट्री के बाद, थरो चेकअप के बाद आपको ये दवाई को कैसे अप्लाई करना है, कितने टाइम के लिए अप्लाई करना है और इसके साथ में कुछ एक ओरल दवाइयाँ भी कई बार दी जाती हैं एज़ पर योर सिचुएशन. आपकी इन्फेक्शन की सिवियरिटी क्या है, उसकी कंडीशन क्या है, उसी तरीके से कितने ड्यूरेशन के लिए इसको इस्तेमाल करना है आपके डॉक्टर बताते हैं। साथ ही साथ क्या इस क्रीम के साथ किसी और क्रीम का भी इस्तेमाल, किसी और ऑइंटमेंट का इस्तेमाल भी करना है या फिर कोई खाने वाली दवाई का भी इस्तेमाल करना है, ये भी आपकी जो इन्फेक्शन की सिवियरिटी है उसी के हिसाब से डिसाइड किया जाता है। अच्छा, इस क्रीम या फिर बाकी और जी और भी जो दवाइयाँ हैं उनके साथ ही साथ और भी कई सारे Hygiene रिलेटेड instructions भी दिए जाते हैं जिसको फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि वो सारे instructions जब आप फॉलो करते हैं और इन दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं तभी जो आपका इन्फेक्शन है वो प्रॉपरली क्योर हो पाता है। क्योंकि जो फंगल infections होते हैं ये काफ़ी स्टबर्न होते हैं, सिंपल ट्रीटमेंट से नहीं जाते हैं और इनके जो स्पोर्स होते हैं वो आपके घर में, आपके कपड़ों में हो सकते हैं, जिसको रिमूव करने के लिए आपके जो डॉक्टर हैं वो कई तरीके के और भी Hygiene रिलेटेड instructions देते हैं जिसको फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि आपकी जो इन्फेक्शन की कंडीशन है वो पूरी तरीके से क्योर हो सके। अब अगर हम बात करें कि इसका इस्तेमाल, इस क्रीम का इस्तेमाल कैसे करना है, तो सबसे पहली बात इसको हमेशा टॉपिकल यानी कि जो अफेक्टेड एरिया है, जो प्रभावित जगह है आपकी स्किन की, उसके ऊपर ही इसको लगाना है, उसके ऊपर ही इसको पतली सी एक लेयर में अप्लाई करना है। कैसे करना है अब इसके बारे में एक बारी बात करते हैं। जो ये मेडिकेशन है सिर्फ स्किन के लिए है और जहाँ पे लगाना होता है उस जगह को बिल्कुल साफ़ करना चाहिए। सबसे पहले लगाने के पहले अपने हाथों को अच्छे से साफ़ कर लेना चाहिए, सुखा लेना चाहिए। उसके बाद जो अफेक्टेड एरिया जहाँ पे इस दवाई का इस्तेमाल करना है उस जगह को भी बिल्कुल साफ़ और सूखा हुआ रखना चाहिए, बिल्कुल ड्राई रहना चाहिए। उसके बाद इस दवाई को यानी कि इस क्रीम को एक पतली सी लेयर में, पतली सी फिल्म में जेंटल रब करते हुए, जेंटली रब करते हुए लगाना चाहिए। यानी कि और जो प्रभावित एरिया है, जो अफेक्टेड स्किन है, उसके आसपास के थोड़े से और एरिया को कवर अप कर लेना चाहिए। इसको बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं चाहिए, उस जगह पे खुजली नहीं करनी चाहिए और लगाने के बाद उसको अगर एडवाइस है तो अलग चीज़ है, अदरवाइज़ उस एरिया को कवर, बैंडेज या रैपिंग नहीं करनी चाहिए, वहाँ की कवरिंग, बैंडेजिंग या रैपिंग नहीं करनी चाहिए।
उसके बाद जब आप लगा लेते हैं तो अच्छे से जहाँ लग गया उसको एब्जॉर्ब होने देना चाहिए जो आपका एरिया था। उसके बाद अपने हाथों को फिर से अच्छे से क्लीन करना चाहिए, साबुन से साफ़ करना चाहिए। अपने उंगलियों के जो बीच के हिस्से हैं, अपने जो उंगलियाँ हैं, जो नाखून हैं, उन सबको अच्छे से क्लीन करना चाहिए ताकि जो दवाई, उसमें दवाई का रेजिड्यू भी ना रहे। साथ में क्योंकि आपने एक इन्फेक्टेड एरिया को टच किया तो उसका भी कुछ रेजिड्यू ना रहे, तो अच्छे से अपने हाथों को, नाखूनों को क्लीन करना चाहिए, अच्छे से उसके बाद हाथों को सुखाना चाहिए। कोशिश करना चाहिए कि हमेशा ध्यान दें कि जो दवाई है वो हमारे नाक में, आँख में, मुंह में या फिर वजाइना में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। गलती से अगर चला जाता है तो तुरंत उसको वॉश करें। साथ ही साथ जैसा कि मैंने बताया कि कितने ड्यूरेशन के लिए लगाना है ये आपके डॉक्टर बताते हैं। यूजली इसको वंस अ डे यानी कि दिन में एक बार लगाने के लिए कहा जाता है, तो बिल्कुल उसी तरीके से आपको लगाना चाहिए। आपको कभी भी ये नहीं कि अगर वंस अ डे यानी कि एक बार दिन में कहा है तो हम जल्दी जल्दी ठीक करने के लिए दिन में दो बार लगा लें, तीन बार लगा लें, बिल्कुल उससे कोई बेनिफिट नहीं होगा। आपकी हीलिंग प्रॉपर नहीं होगी, आपके इन्फेक्शन बहुत उससे फास्टर नहीं क्योर होगा, रादर उसके और ज़्यादा हार्मफुल Side effects हो सकते हैं। और आपका मान लीजिए लगा रहे हैं, जितने टाइम के लिए लगाने के लिए कहा गया है उसके पहले ही आपको बेनिफिट महसूस होने लग रहा है, आपकी जो इन्फेक्शन है वो क्योर होने लग रहा है, तो भी आप दवाई को लगाना बिल्कुल बंद ना करें। और बाकी जो दवाइयाँ लेने के लिए कहा गया है उसको बिल्कुल आप लेना बंद ना करें, उससे भी आपका जो इन्फेक्शन है उसके वापस आने के चांसेस हो सकते हैं और जब वापस से आता है तो उसको ट्रीट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो कोशिश करें कि अपने आप से उसमें कम या ज़्यादा ना करें, जितने ड्यूरेशन के लिए और जैसे कहा गया बिल्कुल वैसे ही फॉलो करें। कई बार बोला जाता है कि ये जो क्रीम है इसको वंस अ डे लगाएं, दूसरे टाइम पे दूसरी कोई क्रीम या ऑइंटमेंट प्रिस्क्राइब किया जाता है, साथ ही साथ खाने के लिए भी यानी कि ओरल मेडिकेशंस भी प्रिस्क्राइब की जाती है। तो बिल्कुल सारी चीज़ें वैसे ही फॉलो करना है जैसे आपको एडवाइस किया गया, उसमें कोई चेंजेस अपने हिसाब से ना करें। साफ़ सफाई का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके प्रॉपर ट्रीटमेंट के लिए। उसके अलावा रेगुलरली इस दवाई का इस्तेमाल करें, इस क्रीम का इस्तेमाल करें और फिक्स टाइम पे लगाएं, जिस टाइम पे आज लगा रहे हैं कल भी उसी टाइम पे लगाएं, उसको चेंज नहीं करना चाहिए ताकि आपको मैक्सिमम बेनिफिट आपको इस दवाई का मिल सके। अगर आपकी कंडीशन इंप्रूव नहीं हो रही है या फिर उसमें फर्दर और ज़्यादा वर्सनिंग हो रही है तो अपने डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करें। जो कॉमन Side effects हैं इसको लगाने के बाद जो आपका अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे थोड़ी सी खुजली हो सकती है, थोड़ा सा इन्फ्लेमेशन हो सकता है और स्किन एक्सफोलिएशन हो सकता है, मतलब ड्राई होकर स्किन गिर सकती है। तो ये सब कॉमन Side effects हैं, कॉमन इसके इफेक्ट्स हैं रादर, जो कि अपने आप थोड़ा टाइम बाद सबसाइड हो जाते हैं। लेकिन लगाने के बाद जब इचिंग होती है तो उस पर खुजली बिल्कुल ना करें, उसको इच बिल्कुल ना करें, वो आपके इन्फेक्टेड एरिया को फर्दर वहाँ पे वुंडिंग कॉज कर सकती है, फर्दर वहाँ पे घाव हो सकता है जिसको ट्रीट करना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसी चीज़ों को अवॉइड करें। हो सकता है कि जो खुजली है उसके लिए भी आपके डॉक्टर ने अलग से दवाई प्रिस्क्राइब की है, तो उसको लेना ना भूलें।
इन Side effects के अलावा और कोई प्रॉब्लम आपको हो रही है, आपको ओवरऑल बॉडी में रैशेज हो रहे हैं, कुछ एलर्जिक आपको कंडीशन महसूस हो रही है, तो अपने डॉक्टर को उसके बारे में भी तुरंत इन्फॉर्म करें। साथ ही साथ अगर आप पहले से स्किन के लिए कोई और क्रीम का इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई और मेडिकेशन आपने यूज़ किया है इसके पहले या फिर अभी आप कर रहे हैं, उसके बारे में भी अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। कोई और ऑइंटमेंट आप साथ में इस्तेमाल कर रहे हैं उसके बारे में अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। ब्रेस्ट फीडिंग की कंडीशन है, प्रेगनेंसी की कंडीशन है, ऑल्दो ये topical application के लिए कहा गया, लेकिन आपको इसके बारे में अपने डॉक्टर को ज़रूर बताना होता है अगर आपको कोई भी दवाई दी जा रही है, चाहे खाने के लिए चाहे लगाने के लिए। उसके अलावा जब भी आप दवाई खरीद रहे हैं, चाहे वो खाने की दवाई हो, लगाने की दवाई हो, एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक करें, उस पर मेंशन होना चाहिए साफ साफ, उसको ज़रूर चेक करें। जो दवाई ले रहे हैं हमेशा आ, सील उसमें लगा होना चाहिए, ऑलरेडी वो खुला हुआ नहीं होना चाहिए, वहीं दवाई में कोई भी ब्रेकेज या लीकेज नहीं होनी चाहिए। हमेशा कोशिश करें कि ओरिजिनल दवाइयाँ खरीदें और हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी टीम ने एक ऐसा ही लिंक दिया है जहाँ से आप ओरिजिनल दवाइयाँ ऑर्डर भी कर सकते हैं। तो ये जो थी बेसिक जानकारी थी luliconazole cream के बारे में जो मैंने आज आपके साथ शेयर की। उसके अलावा भी कोई सुझाव है या फिर कुछ और भी इन्फॉर्मेशन आप लेना चाहते हैं, कुछ और आप जानना चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद।